Hello my dear friends, welcome to EON the art studio. And आज हम देखने वाले हैं कि अगर आपके पास कोई कुर्ती की डिज़ाइन रेडी है और वही डिज़ाइन आप मॉकअप बनाना चाहते हैं कि मॉडल के ऊपर दिखने के बाद कैसी दिखेगी और कोई पार्टी को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं अपनी डिज़ाइन, तो वो डिज़ाइन आप मॉकअप फाइल कैसे रेडी करेंगे। एक बार मॉकअप फाइल रेडी करने के बाद हर बार आप वही मॉकअप फाइल को यूज़ करके हर बार जस्ट उसको प्लेस करके पहना सकते हैं ईजीली। जस्ट आपको एक ही फाइल रेडी करनी है, बाकी आपके मॉकअप आगे आगे रेडी होते जाएंगे। तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखेगा, थोड़ा एडवांस तक जाने वाले हैं। हमने पिछले वीडियो के अंदर शर्टिंग में देखा था कि शर्टिंग में बेसिक मॉकअप कैसे होता है, तो ये वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ही एडवांस जाने वाले हैं। तो चलिए बिना वक्त जाए के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे एक फोटोशॉप के अंदर वाइट कुर्ती वाले कोई मॉडल से आप अपने हिसाब से इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं, या तो फिर गूगल कर लीजिए, या तो फिर आप सिंपल क्या कीजिए, इंटरनेट पर लिखिए इंडियन कुर्ती वाइट, या तो फिर वाइट कुर्ती इंडियन वगैरह लिखेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे इमेजेस आ जाएंगे। यहाँ पर आपको जो वाइट कुर्ती वाली अच्छी मॉडल लग रही है उसको आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप कुछ ऐसी मॉडल सेलेक्ट कर रहे हैं तो यहाँ से ये जो स्टैंड पट्टी होती है ये सब आपको निकालना पड़ेगा स्टैम्प टूल वगैरह यूज़ करके। अगर ऐसी कुछ इमेज है तो यहाँ से ऊपर से भी आप वर्क कुछ निकाल दीजिए, क्योंकि Embroidery का वर्क होता है। तो आपको सिंपल क्या करना है, सिर्फ आपको वाइट कुर्ती के साथ में कोई मॉडल सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको रेजोल्यूशन एक सौ पचास या तो फिर हाई क्वालिटी में कर दीजिएगा ताकि आपके पास अच्छी हाई क्लियरिटी में इमेज मिल सके। इस, इसको आप अलग अलग फिल्टर भी लगा सकते हैं। तो अभी मुझे सबसे पहले क्या करना है, कुर्ती को फोटो में से अलग करना है। तो मुझे कुर्ती का पहले सिलेक्शन चाहिए। आप कोई भी सिलेक्शन टूल का यूज़ कर सकते हैं। मैं अभी यहाँ पर क्विक सिलेक्शन टूल का यूज़ कर रहा हूँ, क्विक सिलेक्शन। तो यहाँ पर आप lasso tool, magic wand tool वगैरह बहुत सारे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सिंपल क्या कर रहा हूँ, पहले कुर्ती का एक सिलेक्शन कर लूँगा और मुझे स्लीव अलग चाहिए क्योंकि स्लीव के अंदर जो मेरी डिज़ाइन है वो इसमें सीधी जो अपने पास फ्रंट में है वो नहीं लगेगी। तो स्लीव में मुझे अलग सेट करना है, तो स्लीव को मुझे अलग से सेट करने के लिए उसको अलग सिलेक्शन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर अभी मैं सिलेक्शन से स्लीव हटा रहा हूँ। आप सिंपल क्या कीजिए कि स्लीव को अल्टर दबा के मैं माइनस कर रहा हूँ। यहाँ पर आप लासो टूल का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से आप इजीली और अच्छे तरीके से भी सिलेक्शन हटा सकते हैं। अगर लासो टूल आपको अच्छे तरीके से आ रहा है, आपकी प्रैक्टिस अच्छी है, तो यहाँ पर आप इजीली सिलेक्शन कर पाएंगे। जैसे आपका सिलेक्शन मिल जाए तो एक बार याद रखिएगा कि इसको रीटच कर लीजिएगा ताकि आपके पास प्योर और अच्छा रिजल्ट मिले। ठीक है, इसको प्लस एंड माइनस जो भी करना है आप कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, जूम करके जो हमारे पास आ, जो चीज़ सिलेक्शन चाहिए थी वो मुझे मिल गई है। तो अभी मेरे पास कुर्ती सिलेक्शन मिल चुकी है, लेकिन यहाँ पर हेयर है तो हेयर को मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, डिससेलेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि यह हेयर के ऊपर मुझे अपनी कुर्ती नहीं लगानी है। ठीक है, आप इसको इजीली सेलेक्ट डिससेलेक्ट कर सकते हैं।
तो अभी मेरे पास सिर्फ फ्रंट एंड साइड का सिलेक्शन आ चुका है। जैसे मैं कंट्रोल जे प्रेस करूंगा मेरे पास ये डुप्लीकेट लेयर आ गई है। यहाँ पर मैं क्या करूंगा, फ्रंट लिख दे रहा हूँ, ठीक है। फ्रंट के बाद मुझे स्लीव दोनों अलग से सिलेक्ट चाहिए, क्योंकि स्लीव के ऊपर मैं अलग एक फोटो मॉकअप के ऊपर लगाऊंगा तो ये ज़्यादा रियलिस्टिक लगेगा। यहाँ पर आप हो सके तो लासो टूल का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर लासो टूल का यूज़ नहीं करना है तो आप सिंपल क्विक सिलेक्शन टूल का भी यूज़ कर सकते हैं। आपकी बैकग्राउंड लेयर सेलेक्ट होनी चाहिए और सिंपल आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। रीटच के लिए वापस से लासो टूल में आइए, प्लस माइनस सिलेक्शन कर लीजिए एंड then final selection होने के बाद इसको भी हम क्या करेंगे, डुप्लीकेट लेयर में ले लेंगे। आ, थोड़ा डिटेल में जितना सिलेक्शन अच्छा जाएगा उतना ही आपकी इमेज अच्छी मॉकअप दिखेगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या कर दिया है, सिलेक्शन एक स्लीव का कर दिया है और यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, दूसरी स्लीव का भी सिलेक्शन साथ में कर रहा हूँ। लासो टूल से वापस से रीटच करेंगे इसको, माइनस एंड प्लस। जैसे रीटच हो जाए बाद में हम क्या करेंगे, इसको जो नहीं चाहिए था मुझे पार्ट वो मैंने माइनस कर दिया है और फाइनली हमारे पास कुछ ऐसा आउटपुट मिला है, ठीक है। सिलेक्शन होने के बाद इसी को सेम जैसे हमने फ्रंट को डुप्लीकेट किया, इसको भी हम क्या करेंगे, डुप्लीकेट। तो हमारे पास यहाँ पर है स्लीव्स, स्लीव और फ्रंट। जैसे हम फ्रंट बंद करेंगे तो हमें यहाँ पर स्लीव दिखेगी और ठीक है, दोनों अलग अलग हमारे पास आ चुके हैं। तो यहाँ पर मेरे पास अभी दोनों फ्रंट एंड जो स्लीव है वो दोनों अलग सेपरेट आ चुके हैं। अभी हम क्या करेंगे, इसके ऊपर हमारी जो डिज़ाइन है वो कैसी लगेगी वो हम देखेंगे। पहले इसको मैं सेव कर लेता हूँ। याद रखिएगा इसको आप पी एस डी या तो फिर टिफ फॉर्मेट में सेव कीजिएगा ताकि आप कभी भी वापस से ये इमेज में आके इसको एडिट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं क्या लिख रहा हूँ, फ्रंट मॉकअप। आप बैक का भी अलग से सेपरेट मॉकअप कर सकते हैं। जैसे इसको मैं बंद कर रहा हूँ, ऐसी कोई कुर्ती भी आप सिलेक्ट करके इसका जो फ्रंट एंड साइड है उसको और स्लीव को आप अलग सिलेक्ट करके अलग कर सकते हैं, ठीक है। अभी मैं सिर्फ आपको एक ही मॉकअप दिखा रहा हूँ, तो मैं क्या कर रहा हूँ, एक मॉकअप हम ओपन करके आ, उसके अंदर हम देखेंगे कि इसके फ्रंट एंड साइड में डिज़ाइन कैसी लगेगी, कौन सी डिज़ाइन लगानी है। तो यहाँ पर मेरे पास अभी फ्रंट एंड स्लीव ये दोनों डिज़ाइन मेरे पास रेडी है, तो इसको मैं यहाँ पर इंपोर्ट करूँगा दोनों डिज़ाइन को और इसको हम नाम दे देंगे स्लीव एंड यहाँ पर हम दे देंगे फ्रंट, ताकि आपको पता चले कि हमारे पास फ्रंट कौन सा है और स्लीव कौन सा है। अभी हम स्लीव के पास में हम स्लीव अभी बंद कर रहे हैं, स्लीव मुझे नहीं चाहिए। और जो हमारे पास फ्रंट है, ठीक है, फ्रंट में एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, जैसे आप मॉकअप स्टार्ट करें करना तो आपको क्या करना है, पहले इसको राइट क्लिक करके, ठीक है, यहाँ पर आपको राइट क्लिक करके क्या कर देना है, कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट। अगर वो convert to smart object already smart object है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपके पास रास्टराइज लेयर है, अगर आपने कॉपी की गई चीज़ कोई होगी जो जहाँ पर आप दूसरे पेज में से कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपके पास रास्टराइज लेयर आएगी, मतलब कि नॉर्मल लेयर आएगी। आपको सिंपल यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर स्मार्ट ऑब्जेक्ट लेके आना है। तो यहाँ पर जैसे राइट क्लिक करेंगे और करेंगे कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट, तो क्या होगा कि यहाँ पर सीधा कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट, आपकी जो लेयर है वो स्मार्ट हो जाएगी। स्मार्ट होगी तो क्या होगा आपको आगे आगे पता चलेगा। जैसे मैं क्या कर रहा हूँ कि फ्रंट को कंट्रोल दबा के सिलेक्शन कर रहा हूँ, तो ये हमारा फ्रंट है इतना, लेकिन हमारी डिज़ाइन बहुत ही बड़ी है। तो हम क्या करेंगे, पहले इसको कंट्रोल टी करके क्या कर रहे हैं, छोटा। हमारा जो नेक का डिज़ाइन है वो ऊपर आना चाहिए और दामन का डिज़ाइन नीचे आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर आपको साइजिंग भी ध्यान रखनी होती है, लेकिन अभी हम साइजिंग ज़्यादा नहीं देख रहे हैं कि नेक कितने इंचेस में आएगा, दामन कितने इंचेस में आएगा। मुझे सिर्फ पार्टी को रिप्रेजेंट करना है कि भाई ये डिज़ाइन प्रिंट होने के बाद, स्टिच होने के बाद अगर कोई मॉडल पहनेगी तो वो आपको कैसा दिखेगा, ताकि पार्टी आपको आपकी जो डिज़ाइन है वो इजीली सिलेक्ट कर पाए और उसको भी अंदाज़ा आए कि भाई ये डिज़ाइन कैसे दिखेगी, ठीक है। तो अभी हम क्या कर रहे हैं कि आपके पास फ्रंट सिलेक्ट है, ये आपके पास स्मार्ट ऑब्जेक्ट होना चाहिए और इसका जो फिल है उसको मैं अभी कम कर रहा हूँ। जैसे इसका फिल कम करेंगे तो आपको जो नीचे का पार्ट है वो दिखता हुआ पता चलेगा कि भाई नीचे का पार्ट है वो कहाँ तक जा रहा है। अभी ये डिज़ाइन यहाँ से मतलब थोड़ा दबेगा और यहाँ से भी दबेगा, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको राइट क्लिक कंट्रोल टी करके इसको राइट क्लिक करके हम करेंगे वार्प, या तो फिर आप इसको पपेट वार्प भी कर सकते हैं। एडिट में जाने के बाद आप सीधा जाएगा पपेट वार्प, यहाँ पर आपको ज़्यादा डिटेल में एडिटिंग मिलेगा। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर एक पिन लगा रहा हूँ। जैसे पिन लगाएंगे यहाँ पर और दामन में, तो जैसे मैं यहाँ पर पॉइंट लगाऊंगा तो यहाँ पर क्या होगा कि हमारा जो पॉइंट है वहाँ पर ये इमेज पकड़ के वो वहाँ पर स्टॉप कर देगा और बाकी का आप यहाँ से मूव कर सकते हैं ताकि आपकी जो ओरिजिनल डिज़ाइन है उसके अंदर ज़्यादा फर्क ना लगे। ये हम इसको स्ट्रेस कर रहे हैं और जो नेक का पार्ट है उसको भी हम सेंटर के साइड लेके आएंगे। तो क्या है कि आप इजीली इसको मतलब बनने के बाद जो कपड़ा होता है उसका फील आप उसको दे सकते हैं। जैसे इसको मैं एंटर करूंगा तो आप यहाँ पर छोटी सी चीज़ दे सकते हैं कि पपेट वार्प, ये फिल्टर हम जैसे बंद करेंगे तो हमारा ओरिजिनल इमेज दिखेगा और जैसे इसको मैं ऑन करूंगा तो ये हमें क्या दिखेगा कि ये हमारा पपेट वार्प होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, इसको प्रॉपरली पपेट वार्प करना चाहते हैं तो पपेट वार्प कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपकी जो डिज़ाइन है उसके अंदर ज़्यादा मतलब गंदी नहीं दिखनी चाहिए और आपकी जो डिज़ाइन है उसका लुक भी आपका नहीं बिगड़ना चाहिए। वैसे आपको इसको पपेट वार्प देना है। इसका जो नेक है इसका लुक भी आपका ना बिगड़े वो ध्यान में रखना है, ठीक है। तो जैसे मैं इसको क्या कर रहा हूँ, पपेट वार्प करके सेट कर रहा हूँ। जैसे ये सेट हो जाए बाद में आप सीधा एंटर करके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। बाद में कंट्रोल प्रेस करके फ्रंट के ऊपर आप सिलेक्शन कर दीजिए, तो क्या हो गया कि आपके पास सिलेक्शन मिल चुका है। अभी आप यहाँ पर सिंपल क्या करेंगे, मास्क मास्क जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे मास्क के ऊपर तो आपका क्या होगा कि यहाँ पर पूरा मास्क हो जाएगा और जो आपकी बाहर की जो डिज़ाइनें थी, मतलब बाहर का जो आउट था वो सारा हाइड हो चुका है और बाकी का जो पार्ट है वो आपका विजिबल हो चुका है। इसको मैं ऑपेसिटी फुल कर दूंगा तो आपको यहाँ पर पूरा दिखेगा। सर कई बार क्या होता है कि पपेट वार्प करते वक्त आपका जो डिज़ाइन है उसका लुक बिगड़ सकता है, तो आप वापस से इसको डबल क्लिक करके इसको एडिट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर आपने मास्क किया है तो बाहर की साइड आपका जो जा रहा है पोर्शन वो आपका नहीं दिखेगा।
सर ये डिज़ाइन मॉकअप किया हुआ तो दिख रहा है, लेकिन यहाँ पर जो रियलिस्टिक जो फील आना चाहिए वो नहीं आ रहा है। तो इसको हम डिटेल बाद में ऐड करेंगे। पहले ऐसे ही आप इसको आ, स्लीव को सेट कर देंगे। फ्रंट अभी मैं बंद कर रहा हूँ और जो स्लीव है उसको मैं ऑन कर रहा हूँ, और एक स्लीव और ये हमारे पास दूसरी स्लीव, ये हमारे पास लेफ्ट साइड की स्लीव है तो यहाँ पर मैं आगे लेफ्ट लिख रहा हूँ, और ये हमारे पास राइट साइड की स्लीव है तो यहाँ पर मैं आर एस मतलब राइट साइड स्लीव लिख देता हूँ। तो आप इसको मज़ीद से अच्छे से आप इसको सेट कर सकते हैं। साइजिंग वगैरह आप अभी मैं नहीं दिखा रहा हूँ आपको, सिर्फ मॉकअप कैसे होता है वो दिखा रहा हूँ। साइजिंग आप डिटेल में बाद में भी आप देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आ, इसका मैं ओपेसिटी कम करके आपको डिज़ाइन कितने एरिया के अंदर चाहिए वो आप इसको डिफाइन कर सकते हैं। छोटी स्लीव चाहिए, बड़ी स्लीव चाहिए वगैरह वगैरह। जैसे ये सेट हो जाए बाद में इसको क्या करना है, ओपेसिटी हंड्रेड परसेंट कर दीजिए और कंट्रोल टी करके आप इसको राइट क्लिक करके वार्प दे सकते हैं, या तो फिर आप पपेट वार्प भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से आप इसको इजीली सेट कर पाएंगे कि आपकी जो स्लीव है वो कैसी दिखेगी। ठीक है, चलिए ये आपका पपेट वार्प हो जाए, बाद में इसको एंटर कर दीजिए और कंट्रोल प्रेस करके हाँ पहले आप ये स्लीव भी हम सेट कर देंगे, बाद में एक साथ में इसका सेटअप कर देंगे। ठीक है, हाँ वापस से इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा छोटा, ये दोनों साइज स्लीव की जो डिज़ाइन होती है वो फ्लावर साइज सेम होनी चाहिए, याद रखिएगा। और बाद में ही आप सेट कर दी कर दीजिए तो क्या है कि आपकी डिज़ाइन है वो थोड़ी रियलिस्टिक ज़्यादा दिखेगी। आप इसको वार्प कर दीजिए और ईजीली, चलिए ठीक है, ये दोनों स्लीव सेट होने के बाद आप इसको कंट्रोल प्रेस करके इसको मास्क दे दीजिए और इसको भी कंट्रोल प्रेस करके सेम इसको आ, मास्क दे सकते हैं, ताकि जो आपकी डिज़ाइन है उसके अंदर ही दिखे, बाहर के साइड ना दिखे। ठीक है, अभी आपके पास पूरी डिज़ाइन यहाँ पर दिख रही है, लेकिन सर ये डिज़ाइन है वो रियलिस्टिक नहीं दिख रही है, जो डिज़ाइन का लुक आना चाहिए वो नहीं आ रहा है, और जो हेयर है हेयर के अंदर भी आपका जो लुक आना चाहिए वो नहीं आ रहा है। तो आप क्या कीजिए कि इसका जो मास्क है उसको सिलेक्ट करके यहाँ पर आप वाइट कलर फोरग्राउंड कलर रख के आप यहाँ पर पेंट कर सकते हैं, ताकि क्या है कि आप इसका जो कॉर्नराइज एरिया है उसको आप अच्छे तरीके से दिखा पाए। जैसे इसका वाइट कलर फील होगा तो हमारा जो डिज़ाइन है वो दिखना आ, चालू हो जाएगा और जो बाकी की जो पोर्शन है वो हाइड होना चालू हो जाएगा। ठीक है, अभी हमारे पास क्या है कि फ्रंट एंड स्लीव दोनों सेट हो चुकी है। तो मैं क्या करूँगा, फ्रंट और स्लीव का जो मैंने कॉपी पार्ट लिया था उसको मैं सबसे टॉप साइड पे रख दूंगा, क्योंकि हमारे पास अभी मास्क भी आ चुका है, हमने डिज़ाइन सेट भी कर दिया, लेकिन अभी मुझे डिज़ाइन के अंदर थोड़ी डिटेल ऐड करनी पड़ेगी। जैसे आप समझ लीजिए इसको शेडोज है, उसके हाईलाइट है, तो क्या होगा कि आपकी डिज़ाइन ज़्यादा रियलिस्टिक दिखेगी। अभी हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो फ्रंट है उसके अंदर हम दो पार्ट लगाएंगे। एक है हमारे पास हाईलाइट और एक है हमारे पास इसी का डुप्लीकेट। यहाँ पर हमारे पास है शेडोज़, ठीक है। हम यहाँ पर शेडोज़ ऐड करेंगे और नीचे की जो लाइट है वहाँ पर हम हाईलाइट ऐड करेंगे। यहाँ पर मैं नाम दे रहा हूँ ताकि आप इजीली समझ पाए। तो यहाँ पर शेडोज़ है तो शेडोज़ में क्या रहेगा कि पहले मैं इसको बंद कर रहा हूँ और यहाँ पर एक ब्लैक कलर की सॉलिड कलर आपको फिल करवा के दिखा रहा हूँ ताकि आप इजीली इसको समझ सकें। चलिए शेडोज़ क्या होगा कि यहाँ पर जैसे मैं डबल क्लिक करूँगा तो आपके पास यहाँ पर लेयर स्टाइल ऑन हो जाएगी, या तो फिर आप ब्लेंडिंग ऑप्शन भी इसको बोल सकते हैं। यहाँ पर आपको ब्लेंडिंग ऑप्शन के अंदर जाने के बाद यहाँ पर क्लिक करना है ग्रे के ऊपर और जो वाइट एरिया है अल्टर प्रेस करके उसको ब्रेक करके अंदर के साइड लेके आना है। तो क्या होगा कि आपका जो वाइट एरिया है वो पूरा हाइड हो जाएगा और जो आपका डार्कनेस एरिया है वही आपका विजिबल रहेगा, ताकि आप इसको बाद में इफेक्ट दे पाओ, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे सिर्फ शेडो दिखाना था तो मैंने क्या किया, हाईलाइट को आउट कर दिया। और जैसे ही मुझे यहाँ पर हाईलाइट दिखाना है तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से शेडो को पकड़ के लेफ्ट साइड लेके आऊँगा। तो जो हमारी जो शेडोज़ वाले एरिया है वो क्या होगा, हाइड होना स्टार्ट हो जाएंगे और आप यहाँ पर हाईलाइट इजीली देख पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया कि हाईलाइट को विजिबल रखा है और ये लेयर में मैंने शेडोज़ को विजिबल रखा है। सेम हम स्लीव में कर देंगे, एक हमारे पास है शेडोज़ एंड एक है हमारे पास हाईलाइट, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, शेडोज़ को यहाँ पर डबल क्लिक करके शेडोज़ को विजिबल करेंगे। डबल क्लिक कीजिए और वाइट एरिया उसको रिमूव कर दीजिए। ज़्यादा रिमूव हो जाए तो आप अपने हिसाब से इसको देख सकते हैं। और यहाँ पर हाईलाइट डबल क्लिक करके अपना शेडोज़ वाला एरिया है उसको हम रिमूव कर देंगे। जिसे रिमूव होना स्टार्ट हो जाए वहाँ पर आप स्टॉप हो सकते हैं। तो यहाँ पर है हमारे पास स्लीव की शेडोज़ एंड हाईलाइट एंड अपने पास है फ्रंट की शेडोज़ एंड हाईलाइट। यहाँ पर हमारे पास है शेडोज़ एंड हाईलाइट और फ्रंट के और स्लीव के। अभी हम क्या करेंगे कि जो नीचे का डिज़ाइन है उसको ऑन कर देंगे, ठीक है। अभी हमारी जो डिज़ाइन है वो थोड़ी थोड़ी विजिबल दिख रही है, लेकिन हम इसको क्या करेंगे, जो हाईलाइट है उसको हम लाइटन में से कोई मोड देना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इसमें से कोई लाइटन मोड आप दे सकते हैं, लेकिन नीचे का जो ऊपर का सारा है लेयर उसको मैं अभी बंद कर रहा हूँ ताकि आप इसको देख पाए कि लाइटन मोड में से कितने इफेक्ट आ रहा है। अगर आपको ज़्यादा लाइटन दिख रहा है तो आप क्या कर सकते हैं कि इसका फिल इसको कम कर सकते हैं, ताकि आपको यहाँ पर जो डिटेल है वो आप इजीली देख पाओ कि डिटेल में आपका मतलब हाईलाइट कहाँ तक आ रहा है। आप जितना देना चाहे आप दे सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है, यहाँ से कोई भी मोड दे सकते हैं, आपका रिजल्ट अच्छा आए वैसे। तो यहाँ पर मैं स्क्रीन मोड दे के भी ट्राई कर सकता हूँ। तो हाईलाइट के लिए आप कोई भी लाइटन मोड दे दीजिए और शेडोज़ के लिए आप कोई भी डार्कन मोड दे दीजिए। तो क्या होगा कि डार्कन एरिया थोड़ा डार्क हो जाएगा और नीचे की लेयर के साथ ज़्यादा मर्ज होते हुए आपको इफेक्टिव इफेक्ट देगा, ठीक है। ये बहुत ही रियलिस्टिक आपको दिखेगा। यहाँ पर हम क्या करेंगे कि फ्रंट एंड साइड को जो हाईलाइट है उसको एडजस्ट करेंगे। लाइटन में से कोड मोड दे दीजिए ताकि आपके हाईलाइट इजी इजीली देख पाओ आप। और यहाँ पर आप कोई भी फील अपने हिसाब से रख सकते हैं। और जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर लाइटन मोड रख रहा हूँ और थोड़ी सी लाइट मैं यहाँ पर ज़्यादा रख रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी लाइट ऐड हो चुकी है और यहाँ से हम इसको डार्कनेस को वैल्यू ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमारी डार्क वैल्यू यहाँ पर अच्छी दिख रही है, तो हम क्या करेंगे, डार्क वैल्यू इसको यहाँ पर रखेंगे। चलिए अभी क्या होगा कि कई बार यहाँ से आप एडजस्ट करना चाहे तो लास्ट में भी एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे समझ लीजिए यहाँ पर हमने थोड़ी शेडोज़ को ज़्यादा दिखाने के लिए उसको विजिबल रखा है, ठीक है। अगर आपका काम एक लेयर से ना बने तो यहाँ पर आप डुप्लीकेट लेयर दे के इसका काम आप बना सकते हैं, मतलब दूसरी लेयर उसको अगर डुप्लीकेट करेंगे तो यहाँ पर आपको इफेक्ट दिखेगा, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट करके इसको रियलिस्टिक बना सकते हैं। और इसको ओरिजिनल लेयर हम ऑन करके हम ब्लैक लेयर हटा देंगे। ले, ब्लैक लेयर मैंने क्यों रखा है कि आपको समझ आए इसलिए। ब्लैक लेयर रखने का और कोई आ, मतलब रीज़न नहीं था स्पेशली, तो आप मत रखिएगा, कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आपकी डिज़ाइन बनने के बाद अगर कोई मॉडल पहनेंगे तो उसके बाद ऐसी दिखेगी। अगर आप नीचे का जो बॉटम पार्ट है उसको भी अगर आप कलराइज करना चाहते हैं, उसके अंदर भी डिज़ाइन ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। लेकिन अभी मुझे कोई कलर ऐड नहीं करना है, मुझे सिंपल क्या करना है, इसके अंदर कोई डिज़ाइन नहीं ऐड करनी है, मुझे इसको कलर देना है। तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल you करके कलराइज कर देंगे तो यहाँ पर कलर हो जाएगा। और जो कलर आप देना चाहे यहाँ से simple dark colour, light colour आप यहाँ से दे सकते हैं, ठीक है। अभी मुझे क्या करना है, इसको सिंपल एक नेवी ब्लू कलर देना है। तो अभी मैं यहाँ से नेवी ब्लू, अभी मैं इसको ज़्यादा डिटेल में नहीं दिखा रहा हूँ आपको, क्योंकि बॉटम पार्ट सिर्फ आप इसको कलराइज के अलावा और भी कुछ दे सकते हैं, ठीक है। तो आपके पास हो गया ये कुर्ती का डिज़ाइन। अभी पार्टी को दिखाने के लिए ये आप मॉडल मत भेजेगा, आपको क्या करना है, सिंपल आपके पास जो डिज़ाइन है उसी को आपको इंपोर्ट कर देना है। समझ लीजिए मेरे पास ये फ्रंट है, या तो फिर आपके पास फ्रंट बैक एंड स्लीव आपने कुछ सेट किया गया है, तो आप इसको इसके अंदर ऐड कर दीजिए। और सिंपल कैनवास साइज़ जो होती है, कैनवास साइज़ इसको हम पहले टॉप लेयर में रखेंगे और अल्टर कंट्रोल सी यानी कि कैनवास साइज़, और यहाँ पर आप विड्थ के अंदर ज़्यादा परसेंटेज कर सकते हैं, या तो वन सेवेंटी वन फिफ्टी से ज़्यादा आप करके इसको जो हमारा डिज़ाइन है उसको हम बाजू में ऐसे रख के पार्टी को दिखा सकते हैं कि भाई आपकी डिज़ाइन ऐसी है और बनने के बाद कुछ ऐसी दिखेगी, ठीक है। ये हम ऊपर के लेयर अभी बंद कर रहे हैं और यहाँ पर हम ये जो सारी लेयर है शेडोज एंड हाईलाइट उसको हम ग्रुप करके इसको हाइड कर देंगे। तो क्या होगा कि ये सारी लेयर हमारी हाइड हो जाएगी जो डिटेल वाली। और अभी हमारे पास आप देख सकते हैं कि यहाँ पर front and sleeve, right sleeve and left sleeve है, ठीक है। चलिए अभी समझ लीजिए आपके पास ऐसे थाउजेंड्स एंड डिज़ाइन रेडी की गई है, लेकिन आपको उसको मॉकअप करना है, आ, उसको ये मॉकअप ये मॉडल के अंदर पहनाना है। तो आप क्या करेंगे, सिंपल जो हमारे पास फ्रंट है उसके ऊपर डबल क्लिक कर दीजिए, तो यहाँ पर आपके पास एक इमेज आ जाएगी। ये इमेज आपको क्या करनी है, आपके पास कोई और डिज़ाइन है उसको आपको ओपन कर लेनी है। समझ लीजिए मेरे पास ये डिज़ाइन है, इसका जो फ्रंट साइड है उसको पकड़ के यहाँ पर आप प्लेस कर दीजिए।
सिंपल प्लेस करने के बाद आप कंट्रोल एंड एस प्रेस कर दीजिए, तो क्या होगा कि आपका जो ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट वाला डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पर सेव हो जाएगा। और जैसे इसको मैं बंद करूँगा तो आप देख सकते हैं कि आपका जो पपेट वार्प सब अप्लाई होके यहाँ पर सेट हो जाएगा। तो वैसे ही आप सिंपल जस्ट एक क्लिक के अंदर एक डिज़ाइन आप प्लेस करके उसी का मॉकअप आप उसको रेडी करके दे सकते हैं। तो एक बार आपको सिंपल क्या करना है, इसके अंदर डबल क्लिक करना है, आपकी जो फाइल है उसको आपको यहाँ पर प्लेस करना है और कंट्रोल एस प्रेस करके सिंपल क्लोज कर देना है। तो यहाँ पर आपकी डिज़ाइन ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये वीडियो हम यहाँ पर एंड करते हैं। इससे भी आगे बहुत कुछ है, हम सारी डिज़ाइन के ऊपर जंप करेंगे, बाद में हम कलर मैचिंग डिटेल में देखेंगे, लेकिन तब तक ये वीडियो को थोड़ा बूस्ट दीजिए और ये वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर कुछ चीज़ यहाँ पर आपको समझ नहीं आ रही है तो इसको कमेंट करके आप ज़रूर से बता सकते हैं, तो हम प्रॉपरली आपका आंसर दे सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ये वीडियो को बूस्ट देते रहिए और कुछ नया नया सीखते रहिए, क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद।